अस्सलामुअलैकुम friends, welcome back to Sharel's kitchen. आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Republic day special recipe. आज हम आपके साथ अपने किचन में बनाएंगे Tiranga Sheermal की रेसिपी। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने 250 ग्राम मैदा छान कर ले लिया है। 100 एम एल हम गुनगुना दूध ले लेंगे। 100 एम एल हमने घी पिघला हुआ ले लिया और 50 ग्राम हमने दही ले लिया है। दूध में हम 3 टीस्पून शुगर मिला देंगे। अगर आप पिसी हुई चीनी डालना चाहें तो डाल सकते हैं। अच्छे से घोल लेंगे। अब देखिए ये अच्छे से घुल चुका है। अब हम इसमें आधा टीस्पून नमक डाल देंगे, दही डाल देंगे साथ ही साथ और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम दूध डालेंगे, थोड़ा दूध डालेंगे और मिक्स करेंगे। इसी तरह थोड़ा हम घी डालेंगे और मिक्स करेंगे। इसी तरह हमें आटा गूंदना है। थोड़ा दूध और थोड़ा घी मिलाते रहेंगे और मिक्स करते रहेंगे। इस तरह से हम मिक्स करते करते पूरा दूध और घी डाल देंगे। देखिए इस तरह से पूरा दूध और घी हमने डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे से गूंद लेंगे 2 मिनट के लिए, तब तक के आटा हमारा चिकना ना हो जाए। अच्छे से मुक्की लगाते हुए हम इसको गूंदेंगे। देखिए इस तरह से। अब देखिए हमारा आटा चिकना हो चुका है। हम इसको सेट कर देते हैं। इस तरह से हम सेट कर देंगे और थोड़ा सा हम इस पे ऑयल या घी डाल देंगे। कप में घी बचा हुआ था तो वो हम 2-3 ड्रॉप डाल देंगे और इसको ग्रीस कर देंगे ताकि हमारा मैदा ना सूखे, पपड़ी ना जमे। इसको हम ढककर आधे घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। आधे घंटे के बाद हम इसके पेड़े बनाते हैं। देखिए इतने बड़े हम पेड़े बना लेंगे। इसी तरह से हम सारे पेड़े बना लेंगे। इतने आटे में हमारा 6 पेड़े बन गए हैं। मैदे में डस्ट करके हम इसको बेल लेंगे। इस तरह से हम एक पतली रोटी बेल लेंगे। 2-3 ड्रॉप ऑयल लगाएंगे इस पर और थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल कर देंगे और फैला देंगे इस तरह से। अब हम इसको फोल्ड करते हैं इस तरह से। इस तरह से हमारा एक चौकोर पेच बन गया है। डेढ़ डेढ़ टेबलस्पून दूध में हम एक एक टीस्पून केवड़ा वाटर डाल देंगे। तीनों में हमने वाटर डाल दिया है। अब हम एक कटोरी में ऑरेंज फूड कलर मिलाएंगे, दूसरे में हमने कॉर्नफ्लावर मिला दिया है और तीसरे में हम ग्रीन कलर मिला देंगे। देखिए इस तरह से हमने तीनों कलर तैयार कर लिए हैं। अब हम पेड़े को बेलते हैं। देखिए इस तरह से हम मैदे में पेड़े को लगा देंगे और इस तरह से बेलेंगे। हमें कोने से कोना बेलना है इस तरह से। फिर कोने से कोना बेलने के बाद इसकी साइडें बराबर कर लेनी है इस तरह से। हमारा एक चौकोर Sheermal बेलकर तैयार हो जाएगी। अब देखिए यह चौकोर Sheermal हमारी बनकर तैयार हो गई है। हमने तवे को प्रीहीट करके लो फ्लेम कर दी है और लो फ्लेम पर हमने Sheermal डाल दी है। अब देखिए हमने तीन कॉटन ले ली हैं। अलग-अलग कलर के लिए अलग-अलग कॉटन लें और इस तरह से हम पहले ऑरेंज कलर लगा देंगे। ऑरेंज कलर लगाने के बाद हम हाथ को साफ़ कर लेंगे और फिर हम वाइट कलर लगाएंगे। इस तरह से वाइट कलर लगा देंगे। अब देखिए वाइट कलर भी लग गया है। अब हम ग्रीन कलर लगा देंगे। ध्यान रखें कि जब आप अलग-अलग कलर लगाएं तो हाथ को साफ़ कर लें, नहीं तो एक कलर पे दूसरा कलर चढ़ जाएगा। अब देखिए इसको हम पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे जब तक कि इसका कलर ऊपर से सूख ना जाए। देखिए कलर सूख गया है। अब हम इस पे घी लगा देंगे इस तरह से। घी लगाने के बाद हम इसको पलट देंगे और पलट के सिर्फ एक मिनट के लिए इसको सेक लेंगे। बहुत ज़्यादा दबाएंगे नहीं, बस हल्का हल्का इसको हम एक मिनट के लिए सेक लेंगे। देखिए ये सिक गई है। बस हमारी Tiranga sheermal बनकर तैयार है। देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है। इसी तरह हम बाकी की Sheermal भी तैयार कर लेंगे। हमारी Tiranga sheermal तैयार है और आप इस Republic day पे ज़रूर इसको ट्राई करें। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आएगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि इसी तरह आपको मेरी रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। दुआओं में याद रखें। फिर मिलूँगी मैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।